दोस्तों, आज की इस नई वीडियो में हम आपको बताएंगे आप अपने मोबाइल फोन के माध्यम से एक नया voter id card के लिए ऑनलाइन अप्लाई कैसे करेंगे। दोस्तों, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा voter card का जो पुराना वाला मोबाइल एप्लीकेशन था, जिसका नाम वोटर हेल्पलाइन था, उसे बिल्कुल चेंज कर दिया गया है। उसका जो इंटरफेस है बिल्कुल नया कर दिया गया, ठीक है। और उसमें कई सारे नए सर्विसेज को भी जोड़ा गया है। बहुत सारे सब्सक्राइबर ये कॉमेंट कर रहे हैं कि सर, ये जो नया वाला voter card का जो नया एप्लीकेशन है, नया वाला इंटरफेस है, ये हमें समझ में नहीं आ रहा है, तो आप इस टॉपिक पे एक नया वीडियो जरूर लाइएगा। तो दोस्तों, इसी वजह से आज का ये वीडियो मैंने बनाया है। इस वीडियो में मैं आपको एक नया voter id card का ऑनलाइन अप्लाई कैसे करेंगे वो तो मैं आपको बताऊंगा ही, उसके साथ साथ मैं ये भी बताऊंगा कि आप इस नया जो मोबाइल एप्लीकेशन है इसका यूज आप कैसे करेंगे। तो दोस्तों, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, एक नया voter id card को मोबाइल से बनाने के लिए सबसे पहले आप लोग प्ले स्टोर पे जाके voter helpline mobile application को अपने फोन में इंस्टॉल कर लेंगे, ठीक है। इंस्टॉल करने के बाद इस मोबाइल एप्लीकेशन को अपने फोन में ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। दोस्तों, अगर आप लोगों ने पहले भी इस मोबाइल एप्लीकेशन का यूज किया होगा तो इस इंटरफेस को देख के आप कंफर्म हो गए होंगे कि इस एप्लीकेशन का जो इंटरफेस है पूरे तरीके से चेंज हो चुका है। इसमें और भी कई सारे नई सर्विसेज को जोड़ दिया गया है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। डाउनलोड ई एपिक का ऑप्शन को जोड़ दिया गया है, मतलब इस लिंक के माध्यम से आप अपना voter id card को डाउनलोड भी कर सकते हैं। दोस्तों, आज का मेरा वीडियो का टॉपिक है कि एक नया voter id card को बनाने का ऑनलाइन प्रोसेस क्या है, तो चलिए समझते हैं। तो दोस्तों, एक नया voter id card को बनाने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा वोटर रजिस्ट्रेशन का, आप इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा प्रीव्यू दिखेगा। इसमें जो पहला ऑप्शन है form six new voter registration का, आप इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आप लोगों से आपका मोबाइल नंबर एंड पासवर्ड आपसे मांगा जाएगा। दोस्तों, अगर आप पहले भी इस मोबाइल एप्लीकेशन का यूज कर चुके हैं तो आपके पास जरूर से आपका मोबाइल नंबर और आपका पासवर्ड जरूर होगा, ठीक है। अगर आपके पास है तो आप यहाँ पे डायरेक्ट ये दोनों फिल करके आप यहाँ पे लॉग इन कर सकते हैं। अगर आपको पासवर्ड याद भी नहीं है तो आप यहाँ पे फॉरगेट पासवर्ड को यूज करके अपना पासवर्ड को पा सकते हैं। लेकिन दोस्तों, अगर आप पहली बार इस मोबाइल एप्लीकेशन का यूज कर रहे हैं तो इस केस में सबसे पहले आपको यहाँ पे एक नया रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। नया रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख जाता है न्यू यूजर का, ठीक है। आप इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आप अपना मोबाइल नंबर को यहाँ पे फिल करेंगे एंड सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल फोन में ओटीपी जाता है, अपना ओटीपी वेरीफाई करते हैं एंड उसके बाद कुछ डिटेल्स को फिल करके, जैसे आपका नाम वगैरह फिल करना होगा एंड एक पासवर्ड को क्रिएट करके अपना रजिस्ट्रेशन कर लेंगे, ठीक है। मेरे फोन नंबर से पहले से ही रजिस्ट्रेशन हो चुका है तो मैं यहाँ पे दोबारा से रजिस्ट्रेशन नहीं कर सकता हूँ। तो मैं क्या करूंगा, मैं यहाँ पे डायरेक्ट अपना मोबाइल नंबर एंड पासवर्ड को फिल करूंगा एंड उसके बाद सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करूंगा। इसके बाद आपके फोन में एक ओटीपी जाएगा तो आप उस ओटीपी को यहाँ पे फिल करेंगे एंड लॉग इन नाउ के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। लॉग इन नाउ के ऑप्शन पे क्लिक करते ही आप इस मोबाइल एप्लीकेशन में लॉग इन हो जाएंगे। अब आप यहाँ पे voter card की किसी भी सर्विसेज का लाभ उठा सकते हैं। तो दोस्तों, नया voter id card का ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए आपको फिर से यहाँ पे वोटर रजिस्ट्रेशन के ऑप्शन पे क्लिक करना है एंड उसके बाद form six new voter registration के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा प्रीव्यू दिखेगा, आपको यहाँ पे कुछ नहीं करना है, आप नीचे थोड़ा स्क्रॉल करेंगे एंड लेट्स स्टार्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद नीचे स्क्रॉल करने के बाद आपसे यहाँ पे पूछा जा रहा है are you applying for the voter ID first time, क्या आप अपने voter id card को पहली बार अप्लाई कर रहे हैं? तो दोस्तों अगर आप पहली बार अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पे यस के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे एंड नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का एक फॉर्म खुल के चलाएगा, ठीक है। तो इस फॉर्म में सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आप अपना स्टेट का नाम सिलेक्ट करेंगे, जो भी आपका स्टेट है, डिस्ट्रिक्ट का नाम सिलेक्ट करेंगे, जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है। जिला के बाद आप अपना असेंबली कंस्टिट्यूएंसी को सिलेक्ट करेंगे, जिसे हम लोग हिंदी में विधानसभा क्षेत्र कहते हैं। अगर आपको ये नहीं पता है तो आप गूगल में सर्च करके भी अपना विधानसभा क्षेत्र देख सकते हैं। इसके बाद आप अपना डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट करेंगे। डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट करने के लिए सबसे पहले आप यहाँ पे अपना ईयर के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे ऊपर में एंड अपना ईयर को सिलेक्ट करेंगे, जो भी आपका ईयर है। नेक्स्ट आपका जो भी मंथ है आप यहाँ पे आगे पीछे जाके अपना मंथ को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे एंड उसके बाद आप अपना डेट को भी सिलेक्ट कर लेंगे। लास्ट में आप यहाँ पे ओके के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपका डेट ऑफ बर्थ इस प्रकार से सिलेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आपसे यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ मांगा जा रहा है कि आपके पास डेट ऑफ बर्थ का क्या प्रूफ है, तो आप इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपको इसमें कई सारे डॉक्यूमेंट्स के ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो आपके पास जो भी डॉक्यूमेंट्स है, जैसे Aadhaar card, PAN card, driving licence, Indian passport, birth certificate, जो भी आपके पास है आप अपने अकॉर्डिंग अपना डॉक्यूमेंट को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे एंड इसके बाद नीचे आके अपना डॉक्यूमेंट्स को यहाँ पे अपलोड करेंगे। डॉक्यूमेंट्स आप वही अपलोड करेंगे जो यहाँ पे आप सिलेक्ट करेंगे। जैसे मैंने आधार कार्ड को सिलेक्ट किया है तो यहाँ पे मैं आधार कार्ड को ही अपलोड करूंगा। दोस्तों डॉक्यूमेंट्स की साइज की बात करें तो आपका डॉक्यूमेंट्स दो एमबी से कम होना चाहिए एंड उसका जो फॉर्मेट है जेपीजी फाइल में होना चाहिए। डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने के लिए आप यहाँ पे अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके सामने दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, कैमरा एंड गैलरी का। दोस्तों अगर आपका डॉक्यूमेंट्स आपके गैलरी में सेव है, पहले से आपने फोटो को क्लिक करके सेव कर लिया है, तो आप यहाँ पे गैलरी के ऑप्शन पे क्लिक करके उसे अपलोड कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ पे अपने कैमरे के माध्यम से अपना डॉक्यूमेंट्स को क्लिक भी कर सकते हैं। दोस्तों मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप गैलरी से ही अपने डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करें, क्योंकि हम लोग जो डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे अपलोड करेंगे ज्यादातर लोग आधार कार्ड को अपलोड करेंगे, तो आधार कार्ड का जो फोटो है एक बार में दोनों तरफ का क्लिक नहीं हो सकता है। आप सिर्फ एक ही तरफ का फोटो को क्लिक कर सकते हैं जो कि वैलिड नहीं होगा। आपको यहाँ पे दोनों साइड के आधार कार्ड को अपलोड करना है। दोस्तों आधार कार्ड को अपलोड करने के लिए आप सिंपली यहाँ पे गैलरी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। आपके गैलरी में जहां भी आपका आधार कार्ड सेव होगा आप अपने अकॉर्डिंग अपना आधार कार्ड को सिलेक्ट कर लेंगे एंड इस टिक के ऑप्शन पे क्लिक करके आप यहाँ पे अपलोड कर देंगे, ठीक है। अपलोड हो जाने के बाद आप नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे एक फोटो को अपलोड करने के लिए बोला जाएगा। तो दोस्तों फोटो को अपलोड करने के लिए आप यहाँ पे अपलोड पिक्चर के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। फिर आप यहाँ पे गैलरी में जाके अपना एक पासपोर्ट साइज फोटो को यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद अगर आपका पासपोर्ट साइज फोटो इस प्रकार से है तो आप यहाँ पे इस प्रकार से क्रॉप भी कर सकते हैं। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने जैसे क्रॉप किया है आप भी इस प्रकार से कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे टिक के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपका फोटो भी इस प्रकार से अपलोड हो जाएगा। फोटो अपलोड होने के बाद आप नीचे आके यहाँ पे अपना जेंडर को सिलेक्ट करेंगे, जो भी आपका जेंडर है। इसके बाद आप अपना यहाँ पे फर्स्ट नेम को यहाँ पे फिल करेंगे, ठीक है। जैसे अगर आपका नाम राम कुमार है तो आप यहाँ पे राम को पहले टाइप करेंगे। दोस्तों आप यहाँ पे जो भी नाम इंग्लिश में टाइप करेंगे तो नीचे वाले कॉलम में आपका जो रीजनल लैंग्वेज होगा, जो लोकल लैंग्वेज होगा, वो लैंग्वेज में ऑटोमेटिकली आपका नाम टाइप होकर चला आएगा। जैसे मैंने राम टाइप किया तो मेरा लोकल लैंग्वेज हिंदी है, तो यहाँ पे मेरा नाम हिंदी में टाइप होकर चला आया। इसी प्रकार से आप यहाँ पे अपना सर नेम को टाइप करेंगे, जैसे मेरा सर नेम कुमार है K U M A R Kumar type करेंगे एंड इस पे क्लिक करेंगे तो आपका देखिए हिंदी में ऑटोमेटिकली यहाँ पे टाइप होकर चला आएगा। इस प्रकार से आप अपना नाम को फिल कर लेंगे। इसके बाद नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पे अपना आधार नंबर आपका यहाँ पे मांगा जाएगा, ठीक है। अगर आपके पास आधार कार्ड है तो आप यहाँ पे आधार नंबर को यहाँ पे फिल कर देंगे। इन केस अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो आप यहाँ पे इसे टिक आउट कर देंगे, क्योंकि यहाँ पे लिखा हुआ है I am not able to furnish my Aadhaar number because I don't have Aadhaar number. अगर आपके पास नहीं है तो अभी आप इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, अदरवाइज आप इसे क्लिक नहीं करेंगे। आधार नंबर को फिल करने के बाद आप नीचे आएंगे, अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे फिल कर देंगे, जो भी आपका एक्टिव मोबाइल नंबर है। अगर आपके पास मोबाइल नंबर नहीं है, आपके फैमिली में किसी का मोबाइल नंबर है तो यहाँ पे आप इसे भी टाइप कर सकते हैं। इसके बाद नीचे आएंगे तो ईमेल आईडी यहाँ पे फिल करने के लिए बोला जाएगा। अगर आपके पास ईमेल आईडी है तो फिल करेंगे, अगर नहीं है तो इसे फिल करना जरूरी नहीं है। ईमेल आईडी को फिल करने के बाद आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपसे डिसेबिलिटी का प्रकार आपसे मांगा जाएगा, मतलब विकलांगता का प्रकार। अगर आप विकलांग है तो यहाँ पे अपने अनुसार अपना विकलांगता को यहाँ पे दर्शा सकते हैं, लोकोमोटिव, विजुअल, डिफ एंड डम। अगर कोई और दूसरा विकलांगता टाइप है तो यहाँ पे अदर के ऑप्शन पे क्लिक कर सकते हैं। अगर आप में कोई भी विकलांगता नहीं है तो आप इसमें से किसी ऑप्शन को सिलेक्ट नहीं करेंगे। आप नीचे आके सिंपली यहाँ पे नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट आपसे यहाँ पे रिलेशन टाइप्स आपसे पूछा जाएगा। इसमें आपको कई सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे, father, mother, wife and legal guardian. दोस्तों अगर आप जेंट्स हैं, चाहे शादीशुदा हो या फिर सिंगल हो, आप उस केस में यहाँ पे फादर के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे एंड अपना फादर के नेम को यहाँ पे फिल करेंगे। अगर आप शादीशुदा महिला हैं तो आपको इसमें हस्बैंड के ऑप्शन को क्लिक करना है। अब आप कहेंगे कि यहाँ पे हस्बैंड का ऑप्शन नहीं दिया हुआ है, तो दोस्तों मैंने स्टार्टिंग में जो अपना जेंडर सिलेक्ट किया था उसी के अकॉर्डिंग यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिलता है। मैंने मेल सिलेक्ट किया था इसलिए यहाँ पे फादर, मदर एंड वाइफ का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, ठीक है। अगर आप फीमेल सिलेक्ट करते हैं तो यहाँ पे हस्बैंड का भी ऑप्शन देखने को मिलता है। तो दोस्तों आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे अपना रिलेशन टाइप को सिलेक्ट करेंगे एंड नीचे उस रिलेटिव का यहाँ पे अपना नाम फिल करना है। जैसे मैंने फादर को सिलेक्ट किया तो यहाँ पे फादर नेम यहाँ पे फिल कर लूंगा। पहले आप यहाँ पे फादर के फर्स्ट नेम को फिल करेंगे, नेक्स्ट वाले कॉलम में उनका हिंदी में नाम ऑटोमेटिकली टाइप होकर चलाएगा एंड उसके बाद उनका सर नेम यहाँ पे फिल करेंगे, मतलब लास्ट नेम फिल करेंगे एंड लास्ट नेम भी हिंदी में यहाँ पे टाइप होकर चलाएगा। जो भी आपका लोकल लैंग्वेज रहेगा उसी में टाइप होगा, ठीक है, सिर्फ हिंदी में ही नहीं। तो सब कुछ फिल करने के बाद आपको यहाँ पे लास्ट में नेक्स्ट का ऑप्शन दिखेगा, आप इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आपसे यहाँ पे आपका पूरा एड्रेस का डिटेल्स यहाँ पे मांगा जाएगा। तो एड्रेस में सबसे पहले अपना हाउस नंबर या फिर बिल्डिंग नंबर यहाँ पे अपना फिल करेंगे। फिर एक कॉलम छोड़ के, क्योंकि यहाँ पे आप जो भी नंबर टाइप करेंगे वो आपकी लोकल लैंग्वेज में यहाँ पे टाइप हो जाएगा, ठीक है। एक कॉलम छोड़ के आप अपना स्ट्रीट, मोहल्ला या फिर आपका जो भी रोड है वो यहाँ पे टाइप कर देंगे। इसके बाद आप अपना शहर या गांव का नाम यहाँ पे टाइप करेंगे, पोस्ट ऑफिस का नाम टाइप करेंगे, आपका पिन कोड क्या है वो यहाँ पे फिल करेंगे एंड आपका तहसील मतलब आपका थाना कौन सा है वो यहाँ पे आप टाइप कर देंगे, ठीक है। दोस्तों एड्रेस को फिल करने में मुझे एक परेशानी हो रहा था, यहाँ पे मैं इंग्लिश में टाइप कर रहा था तो यहाँ पे हिंदी में ऑटोमेटिकली टाइप होके नहीं आ रहा था। अगर आपको भी ये परेशानी आता है तो इसे सॉल्व कैसे करेंगे चलिए अब समझते हैं। अगर आपने एड्रेस में या फिर नाम में जो भी आपने यहाँ पे टाइप किया है वो हिंदी में टाइप नहीं हो रहा था, उस केस में आप गूगल में सर्च करेंगे इंग्लिश टू हिंदी, ठीक है। इंग्लिश टू हिंदी मैंने सर्च किया तो आपको इस प्रकार से प्रीव्यू देखने को मिलता है। आप यहाँ पे अपना इंग्लिश में जो भी आपका एड्रेस या फिर नाम में भी हो सकता, नाम में भी हिंदी में सही से टाइप नहीं हो रहा है तो आप यहाँ पे अपना नाम को भी टाइप कर सकते हैं। मैं यहाँ पे एड्रेस को एग्जाम्पल के तौर पे ले रहा हूँ। तो यहाँ पे आप अपना एड्रेस में जो भी एड्रेस को फिल करना चाहते हैं उसका यहाँ पे नाम को टाइप करेंगे। तो नीचे में आप देखेंगे हिंदी में ट्रांसलेट होकर चला आएगा। तो हिंदी वाले को कॉपी करने के लिए आप यहाँ पे कॉपी वाले आइकन पे क्लिक करके इसे कॉपी कर लेंगे। एंड यहाँ पे जहाँ भी आपका voter card apply कर रहे हैं वहाँ पे आएंगे एंड जो भी आपने कॉपी किया था, जैसे मैंने ये कॉपी किया था तो ये इस पे क्लिक करके इसे यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। तो इस प्रकार से आप हिंदी में टाइप कर सकते हैं। एड्रेस को फिल करने के बाद आपसे यहाँ पे एड्रेस का प्रूफ मांगा जाएगा कि आप अपने एड्रेस में कौन सा प्रूफ देना चाहते हैं। एड्रेस प्रूफ को सिलेक्ट करने के लिए आप इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे एंड इसमें से एक डॉक्यूमेंट्स को सिलेक्ट कर लेंगे जो भी आपके पास अवेलेबल है। दोस्तों अगर आपके पास आधार कार्ड है तो यहाँ पे आप सिर्फ आधार कार्ड से अपना voter id card को बना सकते हैं। तो प्रूफ ऑफ एड्रेस में भी आप यहाँ पे आधार कार्ड के ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे आपको फिर से डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करना है जो भी आप यहाँ पे एड्रेस प्रूफ में सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। तो डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करने के लिए आप यहाँ पे अपलोड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, गैलरी के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे एंड जहाँ भी आपका डॉक्यूमेंट्स है उसे सिलेक्ट करके यहाँ पे आप अपलोड कर देंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे अपलोड हो चुका है। डॉक्यूमेंट्स को अपलोड करने के बाद आप नीचे आएंगे एंड यहाँ पे आपसे आपके फैमिली मेंबर में एक का डिटेल्स मांगा जा रहा है जिनका voter card ऑलरेडी बना हुआ है। तो दोस्तों अगर आपके फैमिली में किसी का भी voter card बना हुआ है, जैसे पिता का या फिर माता का या फिर पत्नी का, किसी का भी voter card बना हुआ है, तो आप उस केस में यहाँ पे उस रिलेशन को सबसे पहले सिलेक्ट करेंगे। जैसे मेरे केस में मेरे पिताजी का voter card बना हुआ है तो यहाँ पे मैं फादर के ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ एंड उसके बाद नीचे आके उनका नाम को यहाँ पे टाइप कर देता हूँ, नेम ऑफ फैमिली मेंबर। तो फादर का जो भी नाम होगा आप अपने अकॉर्डिंग टाइप करेंगे एंड नेक्स्ट वाले कॉलम में उनका voter card का जो भी नंबर है, एपिक नंबर जो होता है, वो यहाँ पे आप टाइप कर देंगे उसके voter card के अनुसार। दोस्तों अगर आप ये डिटेल्स को फिल करते हैं तो आपका voter id card बहुत ही जल्द ही बन जाएगा, मतलब एक हफ्ते के अंदर ही बन जाएगा आपका voter id card. तो इस प्रकार से अपने डिटेल्स को फिल कर लेंगे एंड इसके बाद नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपको कुछ इस प्रकार का प्रीव्यू देखने को मिलेगा। तो इसमें सबसे पहले आप यहाँ पे देखेंगे आपका स्टेट ऑलरेडी सिलेक्टेड रहेगा एंड नीचे में आप अपना जिला का नाम को सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद आप अपना गांव या शहर का नाम को यहाँ पे फिल करेंगे एंड सिलेक्ट डेट में आप उस डेट को सिलेक्ट करेंगे जिस डेट से आप अपने एड्रेस पे रह रहे हैं। मतलब आपने जो भी एड्रेस अपना फिल किया है उस एड्रेस पे आप कब से रह रहे हैं उस डेट को फिल कर देंगे। वैसे यहाँ पे आप कोई सा भी डेट आप यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे तो आपको voter id card बनने में कोई भी परेशानी नहीं होगी। मैंने बहुतों का voter id card बनाया है। तो दोस्तों आप यहाँ पे कोई सा भी डेट को सिलेक्ट कर सकते हैं या फिर आप अपना डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पे आप सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। जो भी आपको मन करे आप यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे। डेट को सिलेक्ट करने के बाद आप नीचे आएंगे तो देखेंगे आपका यहाँ पे नाम ऑलरेडी फिल रहेगा। इसके बाद आप अपना प्लेस को यहाँ पे लिख देंगे, आप जहां से भी एप्लीकेशन को अप्लाई कर रहे हैं उस प्लेस को यहाँ पे मेंशन कर देंगे। फिर इसके बाद आपको यहाँ पे डन का ऑप्शन दिखेगा, आप इस ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। डन के ऑप्शन पे क्लिक करते ही आपके सामने फॉर्म सिक्स का पूरा प्रीव्यू देखने को मिल जाएगा। दोस्तों आपने शुरू से अंत तक जो भी डिटेल्स फिल किया होगा उसका एक बार प्रीव्यू आपको देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों आप इसमें एक बार अपनी डिटेल्स को एक बार रिव्यू कर लेंगे कि आपने सब कुछ सही से फिल किया है कि नहीं। सब कुछ चेक करने के बाद आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे कंफर्म का ऑप्शन दिखेगा, आप इस ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक करते ही आपका जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है वो सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे एक रेफरेंस नंबर दे दिया जाता है जिसके माध्यम से आप अपने एप्लीकेशन को ट्रैक कर सकते हैं। तो दोस्तों एप्लीकेशन के स्टेटस को चेक करने के लिए आप फिर से इस मोबाइल एप्लीकेशन को ओपन करेंगे एंड उसके बाद वोटर रजिस्ट्रेशन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको ऊपर में एक ऑप्शन दिख जाता है track status of your form, आप सिंपली इस ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, ठीक है। तो दोस्तों एप्लीकेशन के स्टेटस को चेक करने के लिए सबसे पहले आप यहाँ पे अपना रेफरेंस आईडी को यहाँ पे फिल करेंगे जो ऑनलाइन अप्लाई करने के बाद मिलता है, ठीक है। उसे फिल करने के बाद आप अपना स्टेट का नाम को यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे एंड ट्रैक स्टेटस के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपका जो स्टेटस है यहाँ पे पूरा शो होने लगेगा। दोस्तों आप ये एप्लीकेशन स्टेटस अप्लाई होने के एक हफ्ते के बाद चेक करिएगा तो आपका जो एप्लीकेशन है वो सक्सेसफुली अप्रूव हो जाएगा। ऑनलाइन एप्लीकेशन अप्रूव होने के बाद आपके घर में इस प्रकार का PVC voter card post office के माध्यम से चला आएगा, ठीक है। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं आपका जो voter id card आएगा वो बिल्कुल नया वाला voter id card होगा जिसमें यहाँ पे बारकोड भी रहेगा, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। ये voter id card मैंने अपने छोटे भाई का अप्लाई किया था एंड उसका voter card उसके एड्रेस पे डिलीवर हो चुका है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि आप लोगों को एक नया voter id card बनाने का कंप्लीट प्रोसेस समझ में आ गया होगा।